हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका वर्ल्ड मिस्टीरियस में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको Karni mata मंदिर के बारे में बताने वाले हैं। Karni mata मंदिर हिंदू मान्यता अनुसार शक्ति को समर्पित पवित्रतम हिंदू मंदिर में से एक है, जो भारत के राजस्थान के देशनोक बीकानेर में स्थित है। इस धार्मिक स्थल की आराध्य देवी Karni mata को समानता डडाली डोगरी करणी जी महाराज के नाम से जाना जाता है। Karni mata 2 अक्टूबर तेरह सौ सतासी से 23 मार्च 1538 तक चारण जाति में पैदा हुई एक हिंदू योद्धाओं की पूज्य देवी हैं। श्री करणी जी महाराज के रूप में भी जाना जाता है। उन्हें उनके अनुयायियों द्वारा देवी हिंगलाज के अवतार के रूप में पूजा जाता है। वह बीकानेर और जोधपुर के शाही परिवारों की मुख्य देवी हैं। वह एक तपस्वी जीवन जीती हैं और अपने जीवन काल के दौरान व्यापक रूप से पूजनीय थी। बीकानेर और जोधपुर के महाराजाओं के अनुरोध पर उन्होंने बीकानेर किले और मेहरगढ़ किले की आधारशिला रखी, जो इस क्षेत्र के दो सबसे महत्वपूर्ण किले हैं। उनके मंदिरों में सबसे प्रसिद्ध राजस्थान में बीकानेर के पास देशनोक के छोटे से शहर में है, जो मंदिर अपने चूहों के लिए प्रसिद्ध है, जिन्हें स्थानीय रूप से काबा के नाम से जाना जाता है, जिन्हें पवित्र माना जाता है और मंदिर की सुरक्षा दी जाती है। उनके जीवन काल के दौरान उन्हें समर्पित एक और मंदिर इस मायने से अलग है कि उनमें इनकी कोई छवि या मूर्ति नहीं है, बल्कि उस स्थान पर उनकी यात्रा का प्रतीक एक पद चिन्ह है। Karni mata को दाढ़ी वाली टोकरी या दधाड़ी टोकरी के रूप में भी जाना जाता है। एक और प्रसिद्ध मंदिर है जो बेसरौली रेलवे स्टेशन के पास खुर्द में स्थित है। माँ करणी और इंद्रबाईसा महाराज का यह मंदिर बीकानेर के राजा गंगा सिंह जी ने बनवाया था। राव जोधा के शासनकाल में Karni mata ने मेहरानगढ़ किले की आधारशिला रखी थी। धन्यवाद दोस्तों।